मोदी सरकार की आई शामत, किसान और किसान अपने ट्रैक्टर लेकर दिल्ली कूच के लिए तैयार। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. तेरह फरवरी को जो किसान सड़कों पर बैठे हुए हैं, शंभू बॉर्डर और तमाम बॉर्डरों पर बैठे हुए हैं, दिल्ली कूच करने को तैयार और वहाँ से उनको दिल्ली कूच करने के लिए नहीं आने दिया जा रहा है। उन पे लगातार जो है आँसू गैस के गोले और तमाम चीजें करी जा रही हैं, बर्बरता करी जा रही है और उनको जो है बॉर्डर पार करके दिल्ली आने नहीं दिया जा रहा है। तेरह फरवरी से शुरू हुआ ये आंदोलन, अब इसको जो है चौदह दिन हो चुके हैं और लगभग अभी तक जो है किसान जो है दिल्ली कूच करके दिल्ली तक पहुँच नहीं पाए हैं। दिल्ली का घेराव करने, अपनी मांगों को रखने दिल्ली तक पहुँच नहीं पाए हैं, उनको आने नहीं दिया जा रहा है। लगातार किसान जो है वहाँ पे बैठे हुए अपनी मांगों को लेकर कह रहे हैं कि हमें सिर्फ दिल्ली आने दें। उन्होंने सीधा ये कह दिया है कि हम शांतिपूर्वक ढंग से वहाँ पे आंदोलन करेंगे, अपनी मांगों को रखेंगे, हमें सिर्फ दिल्ली आने दिया जाए। और वहीं जो सरकार है उनको दिल्ली आने नहीं दे रही है। लगातार पुलिस की बैरिगेटिंग कर दी गई है। पुलिस की बैरिगेटिंग जो है यहाँ तक कि जो कंक्रीट के बैरिगेट हैं वो तक लगा दिए गए हैं, जो कीले हैं वो तक बिछा दिए गए हैं, लेकिन उसके बाद भी जो किसान जो है हार मानने को तैयार नहीं है। जो महिला किसान है वो लगभग ये बोल रही हैं कि हम जो है अपना हक लेके जाएँगे, चाहे कुछ भी हो जाए। इस बार आश्वासन दे दिया गया तो हम हार नहीं मानेंगे, इस बार एमएसपी जो है हम लेके जाएँगे। पिछले किसान आंदोलन में जैसे कि देखा गया था कि सात सौ किसानों ने अपनी जान गंवाई थी, शहीदी दी थी, लेकिन इस बार जो है, इस बार भी लगातार दो तीन लोगों की जो जानें जा चुकी हैं अपनी मांगों को मनवाने के लिए। किसानों पर जो पूरे अपडेट है हम आपको पढ़ के विस्तार से बता देते हैं। अ, न्यूनतम समर्थन मूल्य समेत तमाम मुद्दों को लेकर आंदोलन कर रहे किसान पंजाब हरियाणा के बॉर्डर पर रुके हुए हैं। उनतीस फरवरी को ये किसान दिल्ली में प्रदर्शन कर सकते हैं। इन सब के बीच खनौरी में चल रहे दिल्ली चलो विरोध प्रदर्शन के दौरान पंजाब के एक किसान को चोटें आई, जबकि किसान आंदोलन को मद्देनजर निलंबित किए जाने के लगभग दो सप्ताह बाद हरियाणा के सात जिलों में मोबाइल इंटरनेट सेवाएँ बहाल कर दी गई हैं। जो उनतीस फरवरी को जो है किसान दोबारा प्रदर्शन, अ, दोबारा दिल्ली कूच के लिए निकल सकते हैं, लेकिन इसके बाद जो खनौरी बॉर्डर की तस्वीरें आ रही हैं जहां पे दिल्ली चलो मार्च जो करा जा रहा था, वहां पे एक जो, अ, शख्स है उसकी मौत हो चुकी है और उसके बाद हरियाणा में जो है इंटरनेट वगैरह सब बंद कर दिए गए। इंटरनेट बंद कर दिए गए ताकि जो वहां की तस्वीरें, जो भी चीज़ वहां पे हो रही है, सरकार जो किसानों के साथ कर रही है वो चीज़ें सोशल मीडिया पे वायरल ना हो, वो चीज़ें सामने ना आए, इसलिए यहाँ तक कि वहाँ पे इंटरनेट तक बंद कर दिया गया है। अब देखिए जो किसानों में, जो किसानों को समर्पित सरकार, जो सरकार कहती है हम किसानों के लिए समर्पित हैं, भाजपा सरकार जो कहती है कि हम किसानों के लिए समर्पित सरकार है, जगह-जगह जो है पोस्टर और चीजें आपको देखने को मिल जाएंगी कि भाजपा सरकार किसानों के लिए समर्पित सरकार है। क्या यही किसानों के लिए समर्पित सरकार जो है फायरिंग करवा रही है, आंसू गैस के गोले छुड़वा रही है, किसानों के साथ ब-, बुरी तरीके से व्यवहार करवा रही है, पुलिस वालों से कहकर कि वहां पे बैरिगेटिंग कर दीजिए और अगर दिल्ली कूच के लिए किसान निकलते हैं तो उनके ऊपर आंसू गैस के गोले छोड़े जाते हैं ताकि वे दिल्ली कूच करने के लिए ना आ, ना आ पाए।
और जो इस सरकार जो है हम कहती है कि 2014 के बाद से हमने किसानों के लिए सबसे ज़्यादा काम करा है, अगर उन्होंने उन्होंने काम करा होता किसान जो है आज सड़क पर नहीं बैठे होते। और जो जैसे पिछले किसान आंदोलन में उनको आश्वासन दे दिया गया था, अगर उनकी मांगों को सुन लिया गया होता तो आज फिर से किसान जो है सड़कों पर नहीं बैठे होते अपनी मांगों के साथ। और लगातार जिन्हें अन्नदाता कहा जाता है, वहां पे एक और चीजें नजर आ रही हैं, उसमें कहा जा रहा है कि जो प्रधानमंत्री मोदी जी हैं वो है अन्नदाता, क्योंकि वो राशन दे रहे हैं सबको। अगर किसान जो है खेती करना ही छोड़ दे तो अन्न कहाँ से आएगा? किसान जो है अगर ऐसे ही खेती ना करके सड़कों पर बैठा रहे, अपनी मांगों पे अड़ा रहे तो अन्न कहाँ से आएगा? जो जिसे अन्नदाता प्रधानमंत्री मोदी जी को कहा जा रहा है कि हम राशन देते हैं तो हम अन्नदाता हैं। जो किसान जो है जो खेती करके 24-24 घंटे काम करके उसके बाद अन्न उगाते हैं, उसके बाद उनको उनके ऊपर ऐसी चीजें नजर आती हैं और इसके ऊपर तमाम लोग अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। पहले किसी आंदोलन और माहौल खराब की जगह सुलझे हुए अधिकारी कर्मचारी भेजे जाते थे, लेकिन आज की डेट में ऐसे अधिकारी और पुलिसकर्मी ऑफिस में ठनठना रहे हैं, तो माहौल ना समझने वाले लोग तो ऐसे ही करेंगे। अब देखिए हापुड़ में हैशटैग किसान आंदोलन में साहब इतना गरमा रहे हैं कि स्थिति बिगड़ जाती है। जहां पे किसान जो है शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे हैं, वहां पे पुलिसकर्मी आते हैं और उनके ऊपर इतना भड़क जाते हैं और इस तरीके से व्यवहार करते हैं कि पता नहीं किसान है कि आतंकवादी है। किसान जो है शांतिपूर्वक प्रदर्शन करना चाहते हैं, लेकिन ये सरकार जो है इनको करने नहीं दे रही है और दिल्ली कूच के लिए भी आने नहीं दे रही है। उसके बाद इंडिया टीवी लिखता है कि बातचीत से नहीं समाधान करने से समाधान निकलेगा, चुनाव तक सरकार मामले को उलझाए रहेगी, किसान नेता राकेश टिकैत। जो राकेश टिकैत है जो कि किसान नेता हैं, वो सीधे तौर पर ये कह रहे हैं कि चुनाव तक ऐसे ही चलने वाला है, चुनाव तक जो है कि, अ, मोदी सरकार जो है वो नहीं सुनने वाली है, चाहे आप कुछ भी कर ले, क्योंकि समाधान निकालने से ही समाधान मिलेगा और समाधान जो है वो जो सरकार है नहीं दे रही है, क्योंकि शायद ये सरकार चाहती नहीं है किसानों के लिए काम करना, क्योंकि किसानों के लिए सिर्फ जो है कागजी बातों में ये चीजें कही जाती है, लेकिन असलियत जो देखी जाए, अगर जमीनी हकीकत की बात करें तो किसानों के लिए कुछ नहीं करा गया है। किसानों के लिए अगर कुछ करा गया होता तो ये अन्नदाता आज सड़कों पर नहीं बैठे होते, सड़कों पर अपनी मांगों को लेकर नहीं बैठे होते। जहां पर किसान जमीनों पे अपनी मांगों को लेकर बैठे हुए हैं, सड़कों पर आ गए हैं, बॉर्डरों पर बैठे हुए हैं, गांव से निकलकर शहरों की ओर, दिल्ली की ओर आना चाहते हैं, वहां पर जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं वो दक्षिण भारत का दौरा करने निकल चुके हैं। जहां पे एक तरफ जो किसान बैठे हुए हैं और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो दक्षिण भारत का दौरा करने एक बार फिर से घूमने निकल चुके हैं, जहां उन्हें किसानों के पास जाके किसानों की सुननी चाहिए, उनकी मांगों पे ध्यान देना चाहिए, वहां पे वो दक्षिण भारत का दौरा करने उतर गए हैं। जहां पे उनको किसानों के लिए काम करना चाहिए, किसानों की बातों को सुनना चाहिए, एमएसपी पे ध्यान देना चाहिए, वहीं दूसरी तरफ वो घूम रहे हैं अपना किसानों को ऐसे ही छोड़कर। खालसा और खालसा एड INDIA के एक्स अकाउंट भारत में बैन किए गए। किसान आंदोलन में खालसा एड की तरफ से मेडिकल कैंप और लंगर लगाया जा रहा था। खालसा एड एक इंटरनेशनल एनजीओ है जिसने पंजाब हरियाणा में बाढ़ के दौरान और विश्व में कई आपदाओं में आगे आकर सहयोग दिया है।
जहां पे जो ये खालसा है, जो ये एक्स अकाउंट है, इसको बैन कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है। जहां जो भी आपदा होती थी वो सबसे पहले पहुंच जाता था। तो सोचिए इस तरीके के अकाउंट को बैन करा जा, जा रहा है ताकि जो असली हकीकत है, जो असली तस्वीरें हैं, वो आप तक ना पहुंचाई जाएं। उचाना के ट्रैक्टर मार्च शुरू, किसान डब्ल्यूटीओ और खनौरी बॉर्डर पर शहीद हुए किसान शुभकरण की हत्या के विरोध का हो रहा ट्रैक्टर मार्च। उसके बाद इस पे सचिन गुप्ता लिखते हैं, यूपी में आज किसान सड़कों पर हैं, ट्रैक्टर मार्च निकाल रहे हैं। मेरठ में एक किसान ने कहा एमएसपी का आदेश करवा दो, अभी उठ जाएंगे। इंस्पेक्टर बोले हमारे अधिकार में एमएसपी होती तो अभी कर देते, हमें क्या पता एमएसपी क्या है, आपकी मांग क्या है। मतलब सीधे तौर पर इंस्पेक्टर ये बोल रहे हैं कि हमें नहीं पता एमएसपी क्या है। जहां पे एमएसपी का सबको पता होना चाहिए, वहां पे इंस्पेक्टर को पता ही नहीं एमएसपी क्या है। वो लगातार जो है किसानों को आने तक नहीं दिया जा रहा है। एक बार फिर से किसान उनतीस तारीख को जो है दिल्ली कूच के लिए निकलेगा और इस बार देखना यह है कि क्या होगा, दोबारा उन पे जो है फायरिंग कराई जाएगी, दोबारा आंसू गैस के गोले छोड़े जाएंगे या इस बार किसान दिल्ली कूच के लिए निकल जाएगा और दिल्ली तक पहुंच जाएगा। अब बाकी जो ये पूरी बातचीत पे इस पे अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। धन्यवाद।